देश भर में Ganesh Chaturthi का त्योहार लौट आया है और गणपति का जो ये दस दिन का त्योहार है मुंबई में भी बड़े जोरों शोरों से मनाया जा रहा है। यहाँ के लोग गणपति को सुख, शांति, समृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के लिए बहुत मानते हैं। लेकिन इस साल हम ऐसे एक गणपति में यहाँ मौजूद है जहां पर चॉकलेट आर्टिस्ट रिंटू राठौड़ ने एक सामाजिक सोशल मैसेजिंग के तौर पर एक गणपति बनाए हैं। हम उनसे समझेंगे कि ये जो chocolate Ganpati with a social cause है, ये एग्जैक्टली क्या है और इसको बनाने में किस तरह का समय लगता है और क्या दिक्कतें भी हुई। मैम, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद, गणपति की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं आपसे समझना चाहूंगा कि ये जो आपने थीम के आधे मेल गणपति और आधे फीमेल अर्धनारी गणपति बनाए हैं, इसके पीछे आपकी क्या विचारधारा थी, क्या थॉट प्रोसेस था?
देखिए, जैसे आप देख रहे हैं अर्धनारी गणपति, तो हाफ मेल और हाफ फीमेल फॉर्म है। ये बहुत ही पुराना ये गणपति जी का स्वरूप है जो हम काफी सदियों से भूल गए थे, इस बार वापस आए हैं चॉकलेट के रूप में। ये मैसेज इसलिए है, ये जो गणपति के थ्रू मैं देना चाहती हूँ। हम सब जानते हैं कि पिछले इतने सालों से स्त्रियों के प्रति क्या हिंसा हो रही है, उनकी क्या परिस्थिति है, हम सब जानते हैं। तो इस बार का जो बापा के थ्रू मैसेज है वो ये है कि अगर संसार में संतुलन बनाए रखना है तो पुरुष और स्त्री वो दोनों का दर्जा इक्वल होना चाहिए। और अगर समाज वो करने में कहीं अगर पीछे रह जाता है, औरतों के साथ अगर ना इंसाफी होती है और प्रशासन या समाज इन जनरल अगर कुछ नहीं कर रहा है, तो फिर औरतों को खुद को ही ये जो देवी का स्वरूप है वो माँ काली का स्वरूप ले लेना चाहिए। तो ये मैसेज वही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। माँ काली का भी मैंने यहाँ पे रखा है कि काली माँ जो नरसंहार करती है, जब भी कहीं गलत होता है तो क्या काली करती है माँ। तो अब कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो समय आ गया है कि हम माँ दुर्गा बने, माँ काली बने और हमारी सुरक्षा हम खुद करें।
जी मैम, ये तो बहुत ही बेहतरीन थीम है और ये सोशल मैसेजिंग का एक बहुत ही उम्दा संदेश आप दे रहे हैं। लेकिन कुछ आपके मूर्ति के बारे में जानना चाहेंगे। पहले तो कि कितने घंटे लगे आपको बनाने के लिए और इसमें ये जो चॉकलेट गणपति, इसमें कितना प्योर चॉकलेट का इस्तेमाल किया गया है और ये काफी रंग बिरंगी मूर्ति भी आपने बनाई, कुछ इसके बारे में बताइए।
हाँ जी, तो ये जो मूर्ति है उसकी हाइट है पच्चीस इंच, तीस किलो चॉकलेट का इसमें इस्तेमाल हुआ है। मुझे करीबन अड़तालीस आवर्स लगे ये मूर्ति को बनाने के लिए और इसका जो विसर्जन होगा वो दूध में किया जाएगा और मैं नब्बे लीटर्स मिल्क का इस्तेमाल करूंगी विसर्जन के लिए।
मैम, ये जो आप home grown chocolate milk shake कहीं ना कहीं इसे कह सकते हैं, तो इस दूध का आप क्या करते हैं बाद में? ये क्या इस इसका कहाँ किसी को दिया जाता है प्रसाद के रूप में?
हाँ जी, तो आइडिया यही है कि जो ये दूध में विसर्जन होता है तो उसका फिर मिल्क शेक बन जाता है, चॉकलेट मिल्क शेक। आप जो ये कलर्स देख रहे हैं वो सब खाने के कलर्स है, तो वो सब बिल्कुल हानिकारक नहीं है। तो वो मिल्क शेक जो बनता है वो पहले तो हमारे जो मेहमान है घर में, परिवार है, वो सब लोग प्रसाद के रूप में लेते हैं, पर सबसे ज्यादा हम लोग इसका जो है वो अनाथाश्रम वगैरह जाके हम बच्चों को प्रसाद के रूप में देते हैं।
मैम, आप चौदह साल से एक चॉकलेट आर्टिस्ट रहे हैं और काफी चैलेंजिंग मूर्ति पर हर साल काम करते हैं, तो मैं जानना चाहूंगा कि क्या आ, आपकी पॉपुलैरिटी और डिमांड उतनी बढ़ गई है कि और ऑर्डर्स आते हैं, आप कस्टमाइजेशन से लोगों के लिए भी क्या मूर्तियां बनाते हैं?
हाँ, तो ये मैं चौदह साल से चॉकलेट में से गणपति बना रही हूँ। पहले तो अपने घर के लिए बनाती थी, लेकिन जैसे जैसे लोगों को पता चला, मीडिया में आने लगा, डिमांड बढ़ने लगी, लोग बोलने लगे हमें भी बना के दीजिए, तो तब से मैंने बनाना शुरू किया। अभी तो मतलब पूरी दुनिया के पब्लिकेशंस में मेरे न्यूज़ आते हैं और दुनिया भर से, जैसे यू एस ए से, हांगकांग से, सिंगापुर से, दुबई से लोग गणपति लेने आते हैं और अपने साथ गणपति बापा को, चॉकलेट गणपति बापा को लेके जाते हैं।
तो फिर इस साल तकरीबन कितने गणपति आपने लोगों के लिए बनाए?
करीबन सौ गणपति की मूर्तियां इस बार मैंने बनाई है। तीन इंच सबसे छोटे होते हैं और तीन फीट सबसे बड़े, और करीबन पंद्रह वैरायटीज है मेरे पास अलग अलग गणपति बापा की।
मैम, आखिरी सवाल आपसे रहेगा। यहाँ देखने मिल रहा है कि आपने पर्यावरण के ऊपर खास ध्यान दिया है, जो बीच पर मूर्तियां होती है या उसके अगले दिन पर जो ढेर सारा कचरा देखने मिलता है विसर्जन के बाद, यहाँ पर तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा।
सो, ये शुरुआत ही इस तरह हुई थी क्योंकि मैं जुहू बीच के पास रहती हूँ, वहाँ सुबह चलने जाती थी और विसर्जन के बाद अगर आप वहाँ जाते हैं तो थोड़े आपको हृदय दुखाने वाले थोड़े दृश्य दिखते हैं, क्योंकि दरिया में से सब वापस आ जाता है और गणपति के हाथ कहीं पैर कहीं लोग चल के जा रहे थे। तभी मैंने सोचा कि इसके बारे में मुझे कुछ करना चाहिए, वहां से ये शुरुआत हुई। तो आइडिया ये है कि सर्जन से लेके विसर्जन तक सारी प्रक्रिया घर के अंदर होती है, घर में ही मूर्ति बनती है, उनका विसर्जन भी घर के अंदर होता है। सो ना तो कुछ बाहर से आता है ना बाहर कुछ जाता है, सिवाय के बापा के प्रसाद के और उनके आशीर्वाद के।
तो आपने कहीं ना कहीं जीरो वेस्टेज, जीरो पोल्यूशन को बहुत अच्छे से दर्शाया है।
जी बिल्कुल। तो यहाँ पे कंसेप्ट ये हो गया कि शास्त्र के हिसाब से गणपति बापा की पूजा करते हैं तो बापा खुश है, बच्चों को प्रसाद देते हैं तो बच्चे खुश है, और बिल्कुल ही पॉल्यूशन कुछ किसी भी तरह का ना नहीं होता है, ना तो वाटर पॉल्यूशन ना नॉइज पॉल्यूशन। तो पर्यावरण भी खुश है और सबको खुश देख के हम भी खुश है।
मैम, बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए। कैमरामैन राजू रेवनकर के साथ देव कोटक, aaj tak, मुंबई।